नमस्कार दोस्तों, आपका फैमली ओटर डॉक्टर एपी सोना, नींद, निद्रा, स्लीप बहुत ही जरूरी है दोस्तों एक इंसान की जिंदगी में हर इंसान को कम से कम 7-8 घंटे सोना चाहिए सोने से हमें ताकत मिलती है, हम रिफ्रेश हो जाते हैं हमारे दिमाग को, ब्रेन को आराम मिलता है, हमें फिर से एनरजी मिलती है जो लोग नहीं सोते या बहुत कम सोते हैं, हमेशा ठके रहते हैं, exhausted ठके रहेंगे ऐसा, उनका काम करने में मन नहीं लगेगा उनको काम करने में कंटाला आएगा, ठकावट रहेगी, फ्रेश नहीं रहेंगे बे लोग उनका productivity, काम करने में जो उनको मिलना चाहिए, उनको results वो नहीं मिलता दोस्तों, और कुछ लोग जो सोते नहीं है, और अगर driving कर रहे हैं, driving accident हो सकता है, accident, जान जा सकती है, जान इसलिए दोस्तों, हर इंसान को कम से कम 7-8 गंटे सोना चाहिए अगर कोई 72 गंटे तक नहीं सोया, वो मर सकता है, he can die, मर सकता है इसलिए दोस्तों, नींद बहुत जरूरी है इंसान के life में, अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो नींद की गोली खाईए, लोग कहते हैं, ने, ने, आदत लग जाएगी, आदत लग जाएगी अरे बबब नहीं सोएंगे, तो जिन्दगी खत्रे में है, बहुत बड़े खत्रे में है कितनी सारी बिमारिया है जो नींद ना आने सोवती है ब्लट प्रेशर, डाइबिटीज भी है, यह जो में में बिमारिया है नहीं सोएंगे तो ये सब बिमारियां और डेंजर में आ जाएंगे इसलिए दोस्तो नींड आना जरूरी है सोना कितना जरूरी है दोस्तो स्लीप इस वेरी इंपॉर्टन इन व यूमन बिइंग्स लाइफ सेवन तो एट आउज अव स्लीप इस रिक्वाइड कुछ लोग सोचते हैं हम फुल नाइट पढ़ेंगे और फॉर्स्ट आ जाएंगे नहीं दोस्तो अगर आप रात बर पढ़ेंगे तो दिन बर आप फ्रेश नहीं रहेंगे दिन बर सोते रहेंगे फ्रेश नहीं रहेंगे आप इसलिए सोईए आप टाइम से सोईए अगर किसे को टाइम नहीं मिल रहा है कभी भी सोईए लेकिन कम से कम छे गंटा साथ गंदा आठ गंटा सोईए आप लोग स्लीप इस वेरी इंपॉर्डन फॉर लाइफ दोस्तों आज का टॉपिक था स्लीप नींद अगली बार एक ना टॉपिक लाऊंगा तब तक लिए आपका फैमली आउटर आपसे विदा लेता है थैंक यू बेरी मुच जै हिंद